शक्सेते हैं जिन्होंने अपने दम पर बगएर किसी फंशवात के बगएर किसी बैक्ग्राउंड के अपना मुकाम बनाया है जब आप एक प्लाटफॉर्म से कंगना रहनावत को बुली करने वाले तीन सेल्फ इंटाइटल लोगों को देखते हैं जिनमें से एक आपके दोस्ट भी हैं आप कैसा महसूस करते हैं मैंने ये देखा नहीं है मैंने इसके बारे में सुना बहुत है और इस दिन कुछ इनसे भी सवाल जवाब हो रहे थे मेरे हैं ये जो हम क्या कर रहे हैं आजकल छोटी सी बात को लेकर जो शायद मजाक से शुरू है उसको इतना बड़ा बुला लेते हैं डिपेंडिंग उन कि मेरा आपका इसका अजंडा क्या है उदर से देखें तो यह गलत है और यह किसी के बारे में नहीं बोलना चाहिए So we can have discussion on all counts I personally क्योंकि हम तीनों के तीनों जो है अपनी महनत से बढ़े जैसे अपने का अपने लगन से आगे बढ़े इसका यह मतलब नहीं कि दूसरे अपनी महनत और लगन से नहीं बढ़े हमको एक दूसरे की इज़त करें खुशी से बातचीत करें I think somewhere down the line we get misled by how big a news becomes though it is not meant to be so big As a matter of fact, मैं आप से सवाल पूछना चाहूँगा कि आपको यह नहीं लगता कि कई बहुत छुटी बातों को आप लोग बहुत बड़ा बना के बोल देते हो क्योंकि उसमें TRP अच्छी हो जाती है तो मैं फिल्मों मैं ऐसा करता हूँ मैं बड़ा करता हूँ मैं बेज डालता हूँ हर चीज को कमाल से but can we stop doing that in the news can we stop can we come back to the days when news wasn't a viewpoint wasn't an editorial was just कि ये हुआ भाईया ये हुआ आप ते कर लो आपको कैसा लगा कि मैं उसके मैं को तो हर news अब editorial लगती है किसी का point of view लगती है हर discussion जो है किसी का point of view लगती है and agenda written लगता है and I'm sorry to have taken time on this I would like to substantiate what he's saying कि हम जो करते है न हम तो फिर भी कानिया बना रहे है हम तो fiction में बात करते है मगर जो news है उसको तो हम literally लेना चाहेंगे कि अगर ये कह रहे हैं सज्जन तो ये होगा हम तो कानी बता रहे है हम तो जूट भी बोल सकते है so आप से हम ये जरूर उमीद होती है कि एक निष्पक्ष और बहार जेंडा रिडन और अगर आप लोग हमसे बहतर समझते है कि देश में क्या हो रहा है तो उससे थोड़ा सेंसिताइज करके ये शुट प्रिजन, नो ये वे वे रहे हैं I'm personally very impressed by all the questions that you've asked in this interview including the ones that were controversial but then accept the controversy yourselves I would like to tell the media and we look at you to be all of the things that you expect us to be as film industry very cool